हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले।
नमस्कार दर्शकों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे बेहद खास कार्यक्रम jyotish gyan में और मैं हूं आपके साथ मोनिका क्रोपर। दर्शकों, हमने एक नई श्रृंखला का आरंभ किया है पिछले दो माह से और हम आपको इस श्रृंखला के अंतर्गत बता रहे हैं कि आपको अगले माह के लिए क्या उपाय ऐसे करने चाहिए ताकि आपका आने वाला समय, आपका अगला जो महीना है वो बेहद खूबसूरती के साथ व्यतीत हो, किसी प्रकार की कोई परेशानी आपको ना झेलनी पड़े, उसका सामना आपको ना करना पड़े। तो आज हम बात करेंगे जुलाई माह के लिए कि जुलाई माह के लिए आप लोगों को अपनी राशि अनुसार क्या उपाय अपनाने की ज़रूरत है और ये सारी जानकारी आपको देने के लिए हमेशा की तरह स्टूडियो में आज भी मौजूद हैं हमारे साथ हमारे बेहद खास मेहमान, जी हाँ, the famous palmist, astrologer and vastu expert professor Dharmendra Sharma ji. तो आइए मिलकर उनका स्वागत करेंगे। नमस्कार सर।
नमस्कार।
सर, वृष राशि के लिए आपसे जानना चाहते हैं कि जुलाई माह में वृष राशि के जातकों को क्या उपाय अपनाने की जरूरत है ताकि उनका जुलाई का महीना आनंद पूर्वक व्यतीत हो।
जी, आइए दर्शकों, वृषभ राशि की बात करते हैं। बारह राशियां होती हैं और बारह राशियों में वृषभ राशि का द्वितीय स्थान आता है। आपकी राशि के स्वामी शुक्र हैं। बहुत लग्जरियस राशि होती है, बहुत जीवन में उतार चढ़ाव देखने वाली राशि होती है और कई बार तो एक ही व्यापार में या एक ही किसी जॉब में लंबा समय व्यतीत करने वाला योग इस राशि के जातकों को प्राप्त होता है। हालांकि राशि बुरी नहीं है, राशि बहुत अच्छी है, लेकिन मेरे सभी अच्छे दर्शकों, जीवन में सुख दुख आते हमारे ही कर्मों के कारण है। जैसा हम बीज बोते हैं वैसा ही फल लगता है, वैसा ही बूटा लगता है। न जाने कितने जन्मों को पार करते हुए हमें मानव का चोला प्राप्त होता है और जैसा चोला हमें प्राप्त होता है उस चोले में हमारी ज़िंदगी बीत जाती है। बहुत लंबे समय से मन था, आप लोगों की भी डिमांड आ रही थी कि sharma ji कुछ ऐसा बताया जाए कि वैसे तो हर पल बहुत जीवन का कीमती होता, किस पल क्या घटना घट जाए व्यक्ति कह नहीं सकता, लेकिन फिर भी हमें जीवन के कुछ ऐसे पल होते हैं, अगर हम उन पलों को संवार लें तो हमारे आने वाले अनेकों पल संवर जाते हैं। किसान खेत में मुख्तलिफ से बीज डालता है और एक एक गेहूं की बाली में कितने सारे गेहूं पैदा हो जाते हैं। एक बीज से कितने बीज पैदा हो जाते हैं, पूरा खेत भर जाता है। ठीक उसी प्रकार से जब हम अपनी राशियों से संबंधित कोई विशेष उपाय करते हैं, हमें लाभ मिलता है।
हर महीने के उपाय हम आपको आपकी राशि के हिसाब से बताते हैं। आप हर महीने के उपाय करें, ज़्यादा लंबे चौड़े उपाय हम बताने का प्रयास नहीं करते, हम थोड़े में सोचते हैं ज़्यादा हो जाए। अब देखो, वृषभ लगन के भी हमने उपाय बताए कि जिनका वृषभ लगन और राशि अलग-अलग होती है, जिनका वृषभ लगन है वो क्या उपाय करें, वो भी हमारे यूट्यूब पर जाकर के देख सकते हैं, वृषभ लगन वाले जातक क्या उपाय करें। अब हम बात कर रहे हैं यहाँ राशि की, क्योंकि राशि अलग है और आपका लग्न अलग होता है। कई बार इत्तेफाक से राशि और लगन एक ही हो जाता है, वो एक इत्तेफाक की बात है, क्योंकि जब आप पैदा होते हैं या हुए हैं उस वक्त में चंद्रमा जिस राशि के ऊपर विचरण कर रहे होते हैं वही व्यक्ति की जन्म की राशि कहलाती है। और कई बार जो चंद्रमा होते हैं वो जिस राशि पर होते हैं और जिस समय होते हैं उस वक्त वो लगन चल रहा होता है, ऐसा भी हो जाता है। तो उस वक्त वही आपका लग्न हुआ, वही आपकी राशि हुई। या यूं कह लें कि उस वक्त आप पैदा हुए उस वक्त जो लगन चल रहा होता है उसी लगन में उस दिन चंद्रमा होते हैं, ऐसे भी कह सकते हैं। अब देखिएगा, वृषभ राशि के स्वामी शुक्र होते हैं। हमें जुलाई महीने में क्या विशेष करना है, अपने पलों को मुट्ठी में करना है और अपने जीवन को आगे बढ़ाना है। संसार में लाखों करोड़ों लोगों की एक सी राशि होती है, इसलिए सभी के साथ एक सा फल मिलना तो मुश्किल हो जाता है। लेकिन अगर सभी एक से व्यक्ति एक सा उपाय करें तो उसमें कोई हर्ज नहीं है। जैसे जैसे दरगाह के बाहर बैठ कर के या मस्जिद के बाहर बैठ कर के या मंदिर में बैठ कर के लोग एक साथ प्रेयर करते हैं तो इसमें बुरा क्या है। एक संगत में बैठ कर के जब कोई फरियाद की जाती है उसका आनंद अलग आता है। ठीक उसी प्रकार से अगर हम अपनी राशि के लिए उपाय करेंगे उसका आपको अलग मजा आएगा। आइए अब देखो, शुक्रवार का रंग सफ़ेद होता है, इसके स्वामी शुक्र होते हैं। शुक्रवार के दिन आप थोड़ा बहुत सेंट जरूर लगाइए। अगर आप विलायती सेंट नहीं परफ्यूम यूज़ कर सकते तो आप देसी सेंट लगाइए, जैसे देसी चमेली का है ना। तो जो लोग शुक्रवार के दिन देसी सेंट यूज़ करते हैं और ख़ास तौर से चमेली का, तो शुक्र प्रसन्न होते हैं, आपकी राशि को बल मिलेगा। लेकिन ये उपाय केवल दो शुक्रवार बहुत है, जुलाई के प्रथम सप्ताह कर लें और जुलाई के तृतीय सप्ताह कर लें, यानी कि पहले शुक्रवार और तीसरे शुक्रवार। शुक्र का बीजात्मक मंत्र भी पढ़ा जा सकता है, ओम द्राम द्रीम द्रोम से शुक्राय नमः। द्राम D R A double M, ये भी पढ़ सकते हैं। इक्यावन बार, एक सौ आठ बार इस मंत्र को भी आप पढ़ सकते हैं, अच्छा लाभ मिलेगा। शुक्रवार के दिन आप सफ़ेद रंग की चीज़ें दान करिएगा, जितना भी आपसे हो सकता है, 200 ग्राम 400 ग्राम किसी को भी बांटिए, चाहे आप सफ़ेद चीज़ की कोई भी बना करके बांट सकते हैं, उससे आपको लाभ मिलेगा। एक चीज़ और ध्यान रखें, वृषभ राशि वाले जातक शुक्रवार के दिन सफ़ेद रंग का रुमाल जरूर रखें और शुक्रवार के दिन दंदासा, जिन्हें मालूम हो दंदासे का जो वृक्ष होता है उसकी दातून, दंदासे की दातून जरूर करिएगा, इससे आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा शुक्रवार के दिन, क्योंकि दांतों का संबंध भी शुक्र से संबंध रखता है। तो दंदासा दांतों पर लगाने से एक तो दांतों का कायाकल्प होता है, लेकिन ओरिजिनल वृक्ष हो ददा, ददा, दंदाते का, और उसको हम तोड़ें, उसकी डंडी को तोड़ें या छाल को तोड़ें, उसको मलें हम अपने दांतों से, बहुत अच्छा रहता है। और दूसरी बात, शुक्रवार के दिन जैसे हम घड़ी पहनते हैं तो सफ़ेद रंग का टैग हो उसका, है ना, या चांदी सिल्वर टाइप के कलर का उसका टैग हो, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, आपकी राशि के लिए बहुत अच्छा रहेगा। तो जिनकी वृषभ राशि है वो हमेशा के लिए चांदी जैसा टैग अपनी उसमें वॉच में ले सकते हैं, आपके लिए अच्छा। कहीं गोल्डन कवर होता है, कहीं सिल्वर कलर होता है, तो आप गोल्डन की जगह सिल्वर भी यूज़ कर सकते हैं, गोल्डन भी कर सकते हैं, लेकिन कॉपर नहीं, कॉपर कलर यूज़ ना करें जिनकी वृषभ राशि है। दूसरी बात, एक छोटा सा उपाय और बता दें, वृषभ राशि वाले लोग अपने घर में आतिथ्य सत्कार शुक्रवार के दिन जरूर करें। वैसे तो अतिथि देवो भव, आतिथ्य सत्कार हमेशा करना चाहिए, लेकिन शुक्रवार के दिन जरूर गेस्ट को घर बुलाइए। भाई बाई the way उन्होंने फ्राइडे ना आकर के किसी और दिन आना है, तो आप प्रयास करें कि आपके घर में आने वाला मेहमान शुक्रवार के दिन आए, आपको मेहमान नवाजी करने का गजब का मौका मिले, और उसमें भी सफ़ेद रंग का कुछ मीठा लाइक खीर हो सकता है, कुछ ना कुछ ऐसा जरूर परोसिएगा, देख लेना आपके शुक्र प्रसन्न होंगे। दर्शकों, उपाय छोटे-छोटे होते हैं पर इनके काम बहुत बड़े होते हैं। तो मुझे पूर्ण विश्वास है आज मैंने जो आपको ये उपाय बताए इनसे आपको बहुत अच्छा, बहुत ही अच्छा लाभ मिलेगा। जी
सर, दर्शकों को इतने बेहतरीन उपाय बताने के लिए और अपना समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
नमस्कार।
तो वृष राशि के जातकों ने जाना कि उन्हें जुलाई माह में क्या उपाय अपनाने चाहिए ताकि जुलाई का महीना उनके लिए ढेर सारी खुशियों की सौगात लेकर आए। इन उपायों को अपनाइएगा, जरूर आपको लाभ होगा। इसी तरह से और महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त करने के लिए आप हमें यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना ना भूलें। sharma ji का मार्गदर्शन प्राप्त करना चाहते हैं, व्यक्तिगत तौर पर उनसे मुलाकात करना चाहते हैं, संस्थान में कॉन्टैक्ट का पर्सनल अपॉइंटमेंट ले लीजिएगा, या वो लोग जो कहीं दूर दराज रहते हैं, मुलाकात नहीं कर पा रहे हैं किसी न किसी रीजन से, तो ऐसे में वो कॉल अपॉइंटमेंट ले लें। कॉन्टैक्ट करने का समय रहेगा सुबह 10 बजे से लेकर शाम के 6 बजे के बीच में।
चलने की दीजिए इजाजत। नमस्कार।
मुझे ये अंदर से विश्वास हो रहा था कि जो चीज़ दो तीन मैं ढूंढ रही हूँ, क्योंकि थोड़ी बहुत मैं भी भगवान में आस्था रखती हूँ, तो मैं ये सोची थी कि मुझे वो चीज़ें मिल जाएंगी। और रियली मुझे आज यहाँ बैठ के ऐसा लगा, जो आपने दो तीन चीज़ें करने के लिए बताई हैं, कि शायद मेरी समस्याओं का हल शुरू हो गया आज से।
हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।